नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फोर्थ ऑफ October 2023 के बारे में। 4 October 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के इस दिन में कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आपको इस दिन को अच्छा बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले आज बात कर लेते हैं मैसेज ऑफ द डे के बारे में। क्या है आज के दिन का महत्वपूर्ण संदेश? देखिए, लाइफ में कभी भी ऐसा लगे आपको कि ऐसा मोमेंट आए आपको कि मेरा काम नहीं बन पा रहा या फिर मेरी कोई भी चीज आगे नहीं बढ़ पा रही, मैं अटक सा चुका हूं, मैं रुक सा चुका हूं और बहुत ज्यादा मोमेंट नहीं देखने को मिल रहे, तो एक बार शांति से बैठ करके अपने इष्ट देव को या अपने कुल देव को जरूर याद करिए, अपने पूर्वजों को जरूर याद करिए, अपने ईश्वर पर आस्था रखें, अपने ईश्वर, ईश्वर पर विश्वास रखें और उसके बाद थोड़ा सा चैन की सांस लेकर के, रिलैक्स लेकर के उसी काम के बारे में वापस सोचिए। आपको जरूर कोई ना कोई रास्ता दिखाई देगा, जरूर कोई ना कोई सॉल्यूशन मिल जाएगा एंड डेफिनेटली डिवाइन पावर आपकी मदद करने की कोशिश जरूर करेगी। बड़ी से बड़ी परिस्थिति में भी हम हमेशा कहते हैं कि जब सारे रास्ते बंद भी हो जाएं फिर भी कोई एक नया रास्ता खुल ही जाता है, फिर भी कोई एक नया रास्ता निकल ही जाता है। कुछ समय जरूर लगता है, कभी-कभी कुछ देरी जरूर हो जाती है, बट ऐसा नहीं है कि रास्ते नहीं होते या रास्ते नहीं खुलते। इस वजह से जल्दबाजी में या बिना सोचे बिना समझे अपने जीवन में कोई ऐसे डिसीजन लेना जिससे कि आपकी लाइफ पूरी तरह से खराब हो जाए या आपकी लाइफ पूरी तरह से समाप्त हो जाए, तो वो गलती ना करके आप सभी को थोड़ा सा अपने ईश्वर, ईश्वर पर विश्वास रख करके समय को समय देना चाहिए ताकि वो आपके लिए कुछ अच्छा करने की कोशिश जरूर करे। अगर आप ये चीज़ करेंगे तो डेफिनेटली आप अपने आप को तो खुशी दे पाएंगे, अपने आप को खुश महसूस कर पाएंगे और अपने साथ-साथ अपने परिवार को भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस करा पाएंगे। क्योंकि आज के दिन में, आज के दौर में जिस तरह से हम एजुकेशन में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है, बच्चों को काफ़ी ज़्यादा परेशानियां हो रही है, बच्चे गलत कदम उठा रहे हैं, जॉब में, करियर में पैसों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा गलत रास्ते पर हम जाते जा रहे हैं और उसकी वजह से हम अपना भविष्य खराब कर रहे हैं। तो मेक श्योर कि आप ये गलती ना करें और सही रास्ते पर और अपने ईश्वर के साथ आगे बढ़ते जाएं, डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिल जाएगा।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बुधवार का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है और कैसे आप सभी को इस दिन को और ज्यादा बेहतर बनाना है। सबसे पहले आप सभी को दो तीन चीजों का विशेष ध्यान रखना है। पहली चीज, पैसों के लेन देन में बहुत ज्यादा सावधानी रखनी है। पैसा किसी को देना नहीं है, पैसा किसी से लेना नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। दूसरी महत्वपूर्ण चीज, बुधवार के इस दिन में आप सभी को किसी बड़े की सलाह लेकर के कोई काम करना जरूरी है। किसी भी तरह से अपने आप को बैलेंस रखें और अपने मन को विचलित ना होने दें, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। किसी के दबाव में आकर के, प्रेशर में आकर के या लालच में आकर के कोई भी काम करने की कोशिश ना करें, नहीं तो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। इस तरह के योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। सो ओवरऑल अगर ग्राफ देखा जाए, ओवरऑल अगर स्ट्रक्चर बनाया जाए, तो ये दिन जो रहेगा ये डेफिनेटली थोड़ा सा मानसिक अशांति लेकर के आ रहा है, थोड़ा सा अनस्टेबिलिटी लेकर के आ रहा है और आप सभी के लिए कई ऐसे मोमेंट आएंगे जहां पर आप सभी को ज्यादा संभल कर चलने की जरूरत रहेगी। सो अपने दिन को पूरी तरह से बैलेंस करने के लिए और अपने मूवमेंट को खराब न होने के लिए आज ये सारी Remedies जो मैं आपको बता रहा हूं नोट कर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी। पहला, आप सभी को आज के दिन में चांदी की कोई भी चीज़ अपने पास में ज़रूर रखनी है। चांदी का कोई रिंग पहन लीजिए, चांदी का सिक्का अपने वॉलेट में रख दीजिए, कोई भी चांदी की चीज़ अपने साथ में ज़रूर रखें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा चांदी का बर्तन पानी के लिए इस्तेमाल कर लीजिए, पीने के पानी के लिए, या फिर पीने के पानी में चांदी की कोई चीज़ डाल करके रख दीजिए और चांदी से युक्त पानी आज पीजिए, तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें भी आप सभी को अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आज के दिन में देखिए पितृपक्ष चल रहे हैं और पितृपक्ष में आज का ये दिन अपने आप में बहुत ज़्यादा बड़ा दिन है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है। इस वजह से आज कुछ खाने की वस्तु दान ज़रूर कर दीजिएगा। गाय को, कुत्ते को खिला दीजिएगा, किसी ब्राह्मण को खाना खिला दीजिएगा, किसी बच्चे को खाना खिला दीजिएगा। जो भी आपके लिए पॉसिबल हो वो आप करने की कोशिश करें, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में आप सभी भी भोजन करते समय, जब भी आप खाना खाते हैं आज के दिन में, अपने मन को पूरी तरह से शांत रखिएगा और इसी के साथ-साथ आप सभी बोलना, बिना बोले भोजन करने की कोशिश करिएगा, मतलब कि मौन धारण करके भोजन करिएगा, तो आज आपको काफ़ी ज़्यादा शांति प्राप्त होगी। आज के दिन में कोशिश करें कि किचन के पास में बैठ करके या किचन के अंदर बैठ करके भोजन कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। नहीं तो भोजन करते समय अपना फेस, अपना मुंह जो रहेगा वो ईस्ट डायरेक्शन में रखें, ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। इससे भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपकी अच्छी बनते हुए नजर आएंगी। आज के दिन में किसी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं तो आप व्हाइट कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, व्हाइट कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। रेड एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन आप पहन सकते हैं, ये भी आपका फायदा देगा। और इसी के साथ साथ रेड कलर और येलो कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें भी आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे, आपके काम बनते हुए नजर आएंगे।
आज के दिन में कौन सा है एंजल नंबर जो आपके लिए रहेगा बेहद खास, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज के दिन में जो नंबर्स हम यहां पर बात कर लें तो नंबर है आपका seven four seven four seven. देखिए कितना अच्छा नंबर है कि एकदम से आपने लाइट देखी है, it, it shows the, the number of light, the number of brightness, the number of positivity also. And आज के दिन में ये जो नंबर रहेगा ये आपके मन की परेशानियों को दूर करने का काम करेगा, आपको पॉजिटिविटी देने का काम करेगा और काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हुए नजर आएंगे। सो डेफिनेटली ये आपको फायदा देता हुआ नजर आएगा। अब बात कर लेते हैं आज के अफर्मेशन के बारे में। कौन सा है आज का अफर्मेशन जो आपके लिए रहेगा बेहद खास, नोट कर लीजिएगा please. I deserve absolute and unconditional blessings. I deserve absolute and unconditional blessings. Definitely आपको मिलेगी वो सारी ब्लेसिंग्स जो आप डिजर्व करते हैं और जो आपके जीवन में है और आपको नहीं मिल पा रही है। आज उसके मिलने के रास्ते खुलेंगे, आपके डायरेक्शंस अच्छे बनेंगे और आपके काम अच्छे बनते हुए नजर आएंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा रहेगा आपका गोल्डन विश टाइम जो आपके लिए रहेगा बेहद खास। देखिए वैसे तो पूरा ही दिन अच्छा है, no doubt in that, but इसके अलावा पूरे दिन में भी आज के दिन में चार बजे से आफ्टरनून फोर ओ क्लॉक से लेकर के फाइव ओ क्लॉक तक का समय बहुत ज़्यादा अच्छा समय है। चार से पाँच का समय आपके लिए कोई बड़ी गुड न्यूज़ लेकर के आ सकता है, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। और इसी के साथ साथ आज के दिन में कोशिश करिएगा कि सुबह का समय नौ बजे से लेकर के दस बजे तक का समय थोड़ा सा अवॉइड करके चले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानियों का सामना ना करना पड़े। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला समय आप सभी के लिए अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। आने वाले समय में कुछ महत्वपूर्ण चीजें आप अपने जीवन में कर सकते हैं, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। और साथ ही साथ अगर पारिवारिक बैलेंस, पारिवारिक सुख अगर अभी तक आपके जीवन में नहीं है तो वो आपको मिल सकता है। शादी के योग आपके यहाँ पर बनते हैं, वो आप कर सकते हैं। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए काफ़ी अच्छे योग यहाँ पर बन रहे हैं, वो भी आप कोशिश करें तो आपको मिल सकती है। मेहनत थोड़ी सी करनी पड़ेगी, बट काम सारे अच्छे बनते हुए दिखाई देते हैं। उम्मीद करता हूं आप सभी के लिए आज का ये दिन अच्छा जाएगा। किसी के भी जीवन में किसी तरह की कोई परेशानी मिलते हुए नहीं दिखाई देगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।